प्रतिमा उन्होंने इस प्रतिमा के सामने कन्यादान की रस्म पूरी कर अपनी मा को दियावचन निभाया कुमार अमेरिका में रहते हैं अप्रेल 2021 में तेलंगाना की राजसानी हाइद्रबाद में रहने वाले उनके पिता सुब्रमन्यम समेत उनके परिवार के पांच सदस्य कोरोना वाइरिस की चपीट में आ गए थे जब तक कुमार भारत पहुचते उनके पिता दुनिया छोड़ चुके थे एक हफ्ते के भीतर उन्होंने अपने परिवार के दो और सदस्यों को खो दिया मॉममी कोसम मों चली कोसम मों स्पेशल ही चानओ मॉममी चाला लो है पेरो आफ्र राड़ी सो यहला रिकावर चे याली फैइन यहला थेख इंचाली आरया प्रॉप्लम निंचे चूस्ते इंद कंड बेस्ट ओप्षन ना केम कांप्यालेदो जब पिता गुजरे तो कुमार की बहन बैशनेवी भी अमारिका में थी कुमार ने बहन को ठाडस बंधाते हुए पिता का अंतिम संस्कार किया पिता के जाने के बाद भाई बहन भी काफी दुखी रहने लगे थे हाला कि ये बात किसी ने नहीं सोची थी कि कुमार बहन की शादी में अपने पिता को इस स्वरूप में ले आएंगे कुमार ने पिता की प्रतिमा के हाथ से ही बहन का कन्यादान भी करवाया अपने में तायमलोः छॉक है टनौ इते है इन मन्स लो आ नुकुंट दूना ने अट जाम मा ड़ी हैा Da indic tप और छूड़क विषे में पिता है र Dutchці stuck che डरी उनी ज๊ंगा Aga रूडनी डात है जाल डै यौना भी नी पीच squashक कुमार ने अपने पिता के निधन के तीसरे दिन सैसला कर लिया था कि वो कुछ इस तरह की प्रतिमा बनवाना चाहते हैं। शुरुआत में उन्होंने चोटा स्टेच्यू बनवाया। उसके बाद खुद अपने पिता की पेंटिंग तयार की। और अंत में इस प्रतिमा से शादी के अफसर पर सभी को हैरान कर दिया। कुमार ने इसे बंगलूरू में बनवाया। लेकिन इसे उन्होंने मौम नहीं बलकि सिलिकॉन फाइबर से बनवाया। उन्होंने विदेश से इसके लिए कच्छा माल आयात किया। इस प्रतिमा को बनाने में उन्होंने आठ लाख रुपै से जाधा पैसा खर्च किया। जैश्री के लिए ये सुईकार करना काफी मुश्किल था कि दी असनल में उनके साथ तैदी साल काम करने वाले और दिन रात के साथ ही उनके पती अचानक इस तरह चले गए। हाला कि अब उन्हें कुछ राहत है। अंदर आयन उन्नार अने फिल ओन जस्ट पल्स लेदू। उनले थिंग, फिजिकली इस वित उस। अने में वत्य स्ट्रांग हूं। डाइवर्ट आउथ नम। अन लेर्वान बादबड़ेद उका स्टेज हूंदे। कुमार के पिता के कपड़े, अंगूटी, चेन, जूते जैसे सामान इस स्टैच्यू को पढ़िया तरह से फिटाते हैं। वो जब किसी समारोह में जाते हैं इसे तयार कर अपने साथ ले जाते हैं। कुमार ने सोचा था कि रोबोटिक्स की मदद से ऐसा स्टैच्यू तयार किया जाए, जो रोबोट की तरह चल सके, खड़ा हो सके, बात कर सके। इस काम के लिए उन्होंने अपने पिता की आवाज और बाती उनके जीवित होने के समय ही रेकॉर्ड भी कर ली थी। लेकिन समय कम होने की वजह से बहन की शादी तक इसे तयार करना मुश्किल था। लेकिन भविश्य में अपने पिता का रोबोट तयार करने के लिए वो तयारियों में लगे हुए हैं। कुमार का कहना है कि इसके तयार होने के बाद वो उसे अमेरिका की उन तमाम जगों पर ले जाएंगे। जहां जहां उनके पिता जाना जाहते है।